हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे computer memory units के बारे में। इसके अलावा computer memory के रिलेटेड आपको कुछ यहाँ पे टॉपिक दिए गए हैं, अगर आप इन्हें समझना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक अवेलेबल है, आप इन्हें गो थ्रू कर सकते हैं। तो computer memory unit के बारे में जब हम बात करते हैं तो ये स्टार्ट होता है bit से। Bit computer memory की सबसे छोटी यूनिट है। एक bit बराबर है binary number या फिर बाइनरी डिजिट के, जो कि है ज़ीरो एंड वन। अब हम ये जानते हैं कि कंप्यूटर काम करता है ज़ीरो एंड वन पर। वो किसी भी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड नहीं करता है, वो सिर्फ एक मशीन लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है जो कि है ज़ीरो एंड वन। तो अगर आपको नहीं इस बारे में पता है तो आप यूट्यूब पे सर्च कर सकते हैं low level language by student notes, उस वीडियो को गो थ्रू कीजिए, आप समझ जाएंगे कि कैसे एक कंप्यूटर binary number पर काम करता है। तो सबसे छोटी यूनिट हमने देखी computer memory में bit. Bit बराबर है एक binary number या डिजिट के, जो कि है zero and one. Four bit को मिलाकर बनता है एक Nibble, एट bit को मिला के बनता है वन बाइट, और ये एक बाइट एक करेक्टर की स्पेस को कवर करता है। एग्जाम्पल के लिए ए बी सी, ये सब एक एक कैरेक्टर हैं, मतलब इंग्लिश के लेटर हैं, A B C D E. अगर आप अपने कंप्यूटर में नोटपैड को ओपन करते हैं और वहाँ पे सिर्फ आप एक कैरेक्टर लिखते हैं ए, देन आप उसे सेव कर दीजिए। जब आप उसकी प्रॉपर्टीज़ को चेक करेंगे, उसका साइज़ चेक करेंगे, तो वो एक बाइट के बराबर होगा। इसी तरह ये जितने भी कैरेक्टर होते हैं इसमें हर कैरेक्टर का साइज़ एक बाइट के बराबर होता है। 1024 Bytes को मिलाकर बनता है एक Kilobyte, जिसे कहते हैं केबी। देन 1024 Kilobyte को मिलाकर वन मेगाबाइट बनता है, जिसे एमबी कहते हैं। इसी तरह 1024 मेगाबाइट से वन गीगाबाइट, 1024 गीगाबाइट से वन टेराबाइट, 1024 टेराबाइट से वन पेटाबाइट, 1024 पेटाबाइट से वन हेक्साबाइट, 1024 हेक्साबाइट से वन जेटाबाइट, 1024 जेटाबाइट से मिलाकर बनता है वन योटाबाइट। अब bit, Nibble और बाइट computer memory की काफ़ी छोटी यूनिट्स हैं, तो इसे हम डेली लाइफ में इतना यूज़ नहीं करते हैं। लेकिन हम के बी, एम बी, जी बी और टी बी के साथ काफ़ी फ्रेंडली हैं। तो अगर आप कोई गूगल से फ़ोटो डाउनलोड करते हैं तो नॉर्मली उसका साइज़ होता है 500 के बी, 600 के बी। अगर आप कोई सॉन्ग डाउनलोड करते हैं तो दो एम बी, चार एम बी, छः एम बी। अगर कोई आप मूवी डाउनलोड करते हैं तो one point four G B, two G B. Then आपके कंप्यूटर की अगर आप स्टोरेज देखेंगे तो वो होती है वन टी बी तक। अब हो सकता है कि आपकी डिवाइसेस में आने वाले टाइम में इन स्टोरेज यूनिट को और ज़्यादा इंक्रीज़ कर दिया जाए, लेकिन इसके ऊपर की जो Memory Units हैं जैसे कि P B, E B, Z B, Y B, इनको ज़्यादातर बड़ी ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा यूज़ किया जाता है, जहां पर काफ़ी लार्ज और ह्यूज अमाउंट में उनको डाटा स्टोर करके रखना पड़ता है। अब K B, M B, G B, T B memory units को तो हम याद कर सकते हैं क्योंकि हम इसे डेली यूज़ में लेते हैं, लेकिन अगर हमें इसे सारे चार्ट को याद करना है तो ये थोड़ा कंफ्यूजिंग हो जाता है। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने एक शॉर्टकट प्रिपेयर किया है ताकि आप इसे इजीली रिमेंबर करके रख सकें। शॉर्टकट है B N B K M G T P E Z Y. इसकी फुल फॉर्म है बंटी ने बबली को M G T P G car gift की। तो अगर आपने मूवी देखी है बंटी और बबली, तो यहाँ पे सिंपल है। तो यहाँ पे बी एन का मतलब है बंटी ने, बी के का मतलब है बबली को, एम जी टी एक ब्रांड ले लीजिए, कोई कंपनी है उसका ब्रांड है एम जी टी, और पी जी मॉडल है उस कार का, तो पी जी कार गिफ्ट की। तो बी से बनता है आपका binary number, एन से बनता है आपका Nibble, बी से बनता है आपका बाइट, के से बनता है आपका Kilobyte, एम से बनता है मेगाबाइट, जी से बनता है गीगाबाइट, टी से बनता है टेराबाइट, पी से बनता है पेटाबाइट, ई से बनता है एक्साबाइट, जेड से बनता है जेटाबाइट और वाई से बनता है योटाबाइट। तो अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि एक टेराबाइट में कितने गीगाबाइट होते हैं, तो टेराबाइट से पिछला यूनिट है गीगाबाइट, तो इसमें होंगे 1024 गीगाबाइट। इसी तरह एक जेटाबाइट में होंगे 1024 हेक्साबाइट। तो इसी तरह अगर आप इस शॉर्टकट को अच्छे से याद कर लेते हैं तो आप इजीली यूनिट्स को याद कर पाएंगे। तो ये था वीडियो computer memory units का।
वीडियो कैसा लगा ये कमेंट करके ज़रूर बताएं, और अगर आपके किसी भी टॉपिक के रिगार्डिंग कोई क्वेरी है तो आप उसके लिए मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं वहीं आपको रिप्लाई करके या फिर उस पर एक अलग वीडियो बना के आपके साथ शेयर कर दूंगा। इसी तरह की हर अपडेट के लिए student notes channel को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। Thank you.